माँ, कुछ समय पूर्व मुझे एक रहस्यमय अनुभव हुआ। अंतरिक्ष में एक विचित्र त्रिकोणाकार स्थान है, जिसके निकट जाने के मेरे प्रयास को किसी दिव्य मांत्रिक शक्ति ने विफल कर दिया।
त्रिपुर, त्रिपुर, उसका आभास तो मुझे भी हुआ था पुत्र। समस्त ब्रह्मांड में ऐसा एकमात्र वही स्थान है पुत्र।
त्रिपुर माँ,
स्वामी के तीन महान भक्तों के तीन पुर हैं त्रिपुर। तुम वहां इसीलिए प्रवेश नहीं कर सके पुत्र, क्योंकि वो ब्रह्मदेव के वरदान से सुरक्षित हैं।
कौन है ये शिव भक्त माँ, और उन्हें क्या वरदान प्राप्त है?
दुष्ट असुर सम्राट तारकासुर है त्रिपुर का कारण। तुम्हारे भ्राता के हाथों उसके वध के पश्चात उसके तीनों पुत्रों ने मेरु पर्वत पर भीषण तपस्या कर ब्रह्मदेव को प्रसन्न किया।
तारकाक्ष, कमलाक्ष,
प्रणाम ब्रह्मदेव।
विद्युन्माली, मैं तुम्हारी तपस्या से प्रसन्न हुआ तारकासुर पुत्रों।
कहो, क्या वरदान चाहते हो तुम?
ब्रह्मदेव, हमने आपके लिए कठोर तप किया है, तो वरदान भी उसके अनुसार दीजिए। कृपया हमें अमरत्व का वरदान दीजिए।
अमृत का वरदान मैं तो क्या, कोई नहीं दे सकता, कोई नहीं दे सकता, कोई नहीं दे सकता। जो जीवित है उसकी मृत्यु भी होगी। यही सृष्टि का अटल नियम है जिसे कोई भंग नहीं कर सकता। इसीलिए अमृतत्व के सिवाय जो इच्छा हो मांग लो।
अच्छा ब्रह्मदेव, ये भी उचित। हमारे पिता असुर सम्राट तारकासुर की मृत्यु के पश्चात पूरे ब्रह्मांड में असुरों के लिए कोई भी स्थान सुरक्षित नहीं रहा। छिपते छिपाते भयभीत होकर अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। एक ऐसा सुरक्षित स्थान हो जहां असुरों की सुरक्षा निश्चित हो, जहां पर बिना अनुमति के देवता भी प्रवेश ना करें। हमें अंतरिक्ष में ऐसे तीन पुर दीजिए, एक जो स्वर्ण से बना हो,
दूसरा जो रजत से निर्मित हो, और तीसरा जो लोह का हो।
हमारे ये तीनों पुर ब्रह्मांड की सभी सुख सुविधाओं से संपन्न हो।
और हमारे समान ही त्रिकोण के आकार में मिले हों, जिससे हम एक दूसरे पर दृष्टि रख सकें।
त्रिपुर कहलाए जाने वाले ये हमारे तीनों पुर आपकी कृपा से कभी कोई नष्ट ना कर सके।
त्रिपुर तुम्हें अवश्य प्राप्त होंगे, किंतु जो उत्पन्न हुआ है वो नष्ट भी होगा। अमरत्व के समान त्रिपुर में सदा सुरक्षित रहने का वरदान मैं तुम्हें तुम्हें प्रदान नहीं कर सकता।
अच्छा ब्रह्मदेव, यह भी उचित है, तो कृपया इतना कीजिए कि संसार के देवता स्वयं mahadev ही इस त्रिपुर को नष्ट कर सकते हैं और हमारा वध उन्हीं के हाथों हो, उनके अतिरिक्त किसी और के हाथों नहीं।
चिंता मत करो भ्राताओं, मैंने इस पर पूरा विचार किया है। हम mahadev की ऐसी भक्ति करेंगे, ऐसा तप करेंगे कि त्रिपुर स्वयं शिव भक्ति धाम बन जाएगा और फिर mahadev हमारा या हमारे त्रिपुर का विनाश नहीं कर पाएंगे। अमर होने का यही एक उपाय है। ब्रह्मदेव, इससे सृष्टि का कोई नियम भंग तो नहीं होता। इसलिए यदि आप हमारे तप से प्रसन्न हैं तो कृपया हमें ये वरदान दीजिए।
तथास्तु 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 तथास्तु।
वरदान देने के बाद ब्रह्मदेव ने मायावी विद्या के ज्ञाता मायासुर तारकासुर पुत्रों की इच्छा अनुसार तीन पुरों का निर्माण करने का आदेश दिया। फिर वो तीनों असुर भ्राता अपनी प्रजा के साथ वहां शिव भक्ति में लीन रहने लगे।
हम्म, तो यही कारण था कि मुझे वहां शिव मंत्र सुनाई दे रहे थे और ब्रह्मदेव के वरदान के कारण ही मैं वहां प्रवेश भी नहीं कर सका।
हाँ पुत्र, किंतु तारकासुर, त्रिपुरासुर कुछ भी अनुचित कर अपनी सुरक्षा पर आंच क्यों आने देंगे? इसका तो कोई कारण नहीं है।
माँ, जिनके स्वभाव में खोट हो वो भक्ति भाव का कितना भी प्रदर्शन क्यों ना कर ले, उनका अंतर तो कपट से ही भरा होता है, क्योंकि जो हो रहा है वो सर्वथा अनुचित है और उसका स्रोत अवश्य त्रिपुर ही है। मुझे प्रतीत हो रहा है माँ कि वहाँ भक्ति का दिखावा एक भुलावा है और जिसके पीछे एक भयंकर सत्य छुपा है जो संसार पर संकट का रूप लेकर उजागर होने वाला है।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
मुझे तो अभी भी आभास हो रहा है माँ, जैसे देवताओं और अन्य सभी चराचर जीवों का कोई बड़ा अहित होने वाला है, जिसको समय रहते अत्यंत रोकना आवश्यक है।
माता, प्रथम पूज्य श्री गणेश उचित कह रहे हैं, किंतु अहित होने वाला नहीं, अपितु हो रहा है।
ये जो कुछ भी हो रहा है ये किसी महासंकट से कम नहीं।
हम निस्तेज होते जा रहे हैं माते, हमारी ऊर्जा और शक्ति प्रतिपल क्षीण होती जा रही है।
और ये सब क्यों और कैसे हो रहा है माता, हमें ज्ञात भी नहीं है।
और हमें पूर्ण विश्वास है माता, जिस प्रकार विघ्नहर्ता प्रथम पूज्य गणेश ने प्रतियोगिता के समय समस्त बाधाओं से हमें दूर किया, वही इस समस्या से हमें मुक्ति दिलाएंगे।
इस संकट का स्रोत कहाँ है ये ज्ञात है मुझे, किंतु संकट क्या है और क्यों है ये जानना अभी शेष है। किंतु आप चिंता मत कीजिए देवराज, धर्म का पालन करने वाले के लिए यदि विघ्न हरता हूँ मैं, तो दुष्ट अधर्मियों के लिए विघ्न करता भी तो हूँ। माँ, देवताओं की सहायता के लिए मुझे त्रिपुर में प्रवेश कर इस रहस्य का भेद पता लगाने की अनुमति दीजिए, जिससे मैं सृष्टि पर छाए इस संकट को दूर कर सकूं।
किंतु पुत्र, त्रिपुरासुर तो अत्यंत शक्तिशाली असुर है, अपने पिता से भी अधिक बलवान है वो। वहां जाने से तो तुम भी संकट में पड़ सकते हो।
माता, आप चिंता मत कीजिए, हम भी श्री गणेश की सहायता के लिए उनके साथ जाएंगे।
अवश्य आप भी चलते देवराज, किंतु जिस प्रकार से आपकी शक्ति क्षीण हुई है उसे देखकर आपका वहां जाना उचित नहीं होगा। और वैसे भी त्रिपुर में तो देवताओं का प्रवेश भी वर्जित है। आपके वहां आने से उन्हें संदेह होगा और वो सतर्क हो जाएंगे, फिर हम उनके गुप्त भेद कभी नहीं जान पाएंगे। इसलिए ये कार्य तो मुझे एकाकी ही करना होगा।
किंतु पुत्र, तुम वहां कैसे प्रवेश करोगे?
उसकी चिंता आप मुझ पर छोड़ दीजिए माँ। इस बार उनके आसुरी छल को बल से नहीं, बुद्धि से भेदूंगा मैं। उनके आराध्य का पुत्र होने के कारण मुझे कोई क्षति पहुंचाने की कल्पना भी नहीं करेंगे वो। मूषक जी, मेरे साथ त्रिपुर के भीतर जाने के बाद ये आपका कार्य होगा कि आप छिपकर ज्ञात करें कि वहां क्या अनुचित घट रहा है।
छिपकर वहां घूमकर ये कार्य करने में तो मुझे बहुत आनंद आएगा।
स्मरण रहे कि इस कार्य में आपको अत्यंत सावधान रहना होगा मूषक जी।
जी प्रभु, मैं अत्यधिक सतर्क रहूंगा।
रुकिए मूषक जी, ऊर्जा का कवच है यहाँ।
तो हम इसके भीतर कैसे जाएं प्रभु?
मुझे ज्ञात है मूषक जी।
सौराष्ट्रे सोमनाथं च श्रीशैले मल्लिकार्जुनम् उज्जयिन्यां महाकालमोङ्कारं परमेश्वरं केदारं हिमवत्पृष्ठे डाकियां भीमशङ्करं वाराणस्यां च विश्वेशं त्र्यम्बकं गौतमीतटे वैद्यनाथं चिताभूमौ नागेशं दारुकावने सेतुबन्धे च रामेशं घुष्मेशं च शिवालये।
प्रभु mahadev की द्वादश नामावली का पाठ कर आपने प्रभावित कर दिया मुझे। प्रतीत होता है कोई महान शिव भक्त शिव भक्ति धाम त्रिपुर में प्रवेश चाहता है।
मैं मात्र शिव भक्त नहीं, अपितु शिव पुत्र गजानन गणेश हूँ।
हर हर mahadev,
हर हर mahadev,
हर हर mahadev. शिवपुत्र parvati नंदन गजानन गणेश, शिव भक्ति धाम त्रिपुर नगरी में आपका हार्दिक स्वागत है।
मेरे पिता के प्रति आपकी परम भक्ति की बड़ी ख्याति सुनी थी, इसीलिए जिज्ञासावश स्वयं आपके दर्शन करने चला आया।
आपको यहाँ पाकर तो हमें परम आनंद का अनुभव हुआ है प्रभु। कृपा भीतर आकर हमें कृतार्थ कीजिए।
आइए आइए, आपका स्वागत है।
ठीक है, चलिए मूषक जी। अब जब मैं इनके पूर में प्रवेश कर ही चुका हूँ तो इनके सत्य को भी अवश्य ज्ञात कर लूंगा। ये तो मेरा अद्भुत स्वागत कर रहे हैं।
ओम नमः शिवाय, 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 ओम नमः शिवाय।
और यहाँ तो सभी भक्ति भाव में भी लीन है। मुझे तो लगा था मैं भीतर आकर इनके दिखावे के पीछे छुपे रहस्य को जान लूंगा, किंतु यहाँ तो कुछ भी अनुचित दिखाई नहीं दे रहा। अपितु सभी पूर्ण विधि विधान के साथ पूजा पाठ में लीन है यहाँ। फिर मुझे वो आभास क्यों हुआ था?
पधारिए mahadev पुत्र गणेश,
आपके पांव को कोई कष्ट ना हो, इसलिए इन पुष्पों की कोमल पंखुड़ियों पर पांव रखकर आ, आगे बढ़िए प्रभु।
धन्यवाद।
कृपया आपके चरण कमल धोने की अनुमति दीजिए।
यहाँ की वास्तविकता तो मेरी कल्पना के विपरीत है। अनुपम भक्ति भाव है इनका, किसी कपट का तो लेश मात्र चिन्ह भी नहीं।
प्रभु, अनुमति दीजिए।
भक्ति भाव से परिपूर्ण है ये, किंतु ये केवल इनका बाहरी आवरण है या इनका अंतर भी भक्ति भाव के निर्मल भाव से प्रकाशित है? संभव है मूषक जी को ही कुछ ज्ञात हो जाए।
इनके हाव भाव से तो कुछ भी ज्ञात नहीं हो रहा है, किंतु फिर मुझे यहाँ किसी षड्यंत्र का आभास क्यों हुआ?
आइए शिवपुत्र गणेश, अपना आसन ग्रहण कीजिए।
नहीं, मैं इस स्थान पर स्थित नहीं हो सकता।
क्या हुआ प्रभु, हमसे कोई भूल हुई क्या?
वो आसन शिवलिंग के आधार से ऊंचा है। पुत्र का स्थान तो पिता के चरणों में होता है, उनसे ऊपर नहीं।
और वैसे ही प्रभु, भक्त का स्थान तो सदा ही भगवान के चरणों में होता है।
इनकी भक्ति में तो कोई दोष दिखाई नहीं देता, किंतु फिर किसी कपट का आभास क्यों हो रहा है मुझे? हम्म, अब तो मूषक जी ही कुछ पता लगाएं।
ये कैसी काली छाया मेरी ओर बढ़ी आ रही है?
जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी parvati पिता महादेवा।
इनकी भक्ति में तो कोई दोष दिखाई नहीं देता, किंतु फिर किसी कपट का आभास क्यों हो रहा है मुझे? अब तो मूषक जी ही कुछ पता लगाएं।
ये कैसी काली छाया मेरी ओर बढ़ी आ रही है? लड्डू, मुझे क्षमा कीजिए प्रभु, मुझसे लड्डू देखकर रहा नहीं जा रहा है। लड्डू,
अरे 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 वो देखो, एक दुष्ट मूषक, पकड़ो उसे, बच के जाना ना पाए।
अरे ये तो मेरे पीछे ही पड़ गए। कहाँ जाऊं, कहाँ छिपूं? इधर उधर भागता रहा तो प्रभु कैसे ढूंढेंगे मुझे?
भागो मूषक!
इतने सारे लड्डू, अद्भुत।
सेवक, इस थाल में लड्डू कम क्यों प्रतीत हो रहे हैं?
वो एक मूषक था स्वामी।
क्या मूषक?
हाँ स्वामी, उसी ने दो लड्डू चुरा लिए हैं। इससे पूर्व कि मैं उसे रोक पाता, वो भाग गया।
आप चिंता मत कीजिए, प्रतीत होता है मेरे वाहन मूषक जी लड्डुओं में से अपना भाग ले गए। अब ये लड्डू मेरे ग्रहण करने की बारी है।
प्रभु, यदि आप हमें अनुमति दें तो अपने हाथों से आपको इन लड्डुओं का भोग करवाना चाहूंगा।
मूषक जी मुझसे पूर्व कभी लड्डू नहीं लेंगे। अवश्य वो किसी विशेष कारण से लड्डू उठाकर ले गए हैं।
यहाँ से दो मायावी पथ दो दिशाओं में जा रहे हैं। एक रजत निर्मितपुर की ओर और दूसरा लोहपुर ले जाने वाला। मैं किधर जाऊं? बूंदी भी समाप्त हो गई है। अरे, ये सभी तत्व तो इस ज्वालामुखी पर्वत में प्रवेश कर रहे हैं। जय विघ्नहर्ता श्री गणेश। श्री गणेश, मेरी रक्षा कीजिए।
प्रतीत होता है मूषक जी किसी संकट में फंसकर मुझे सहायता के लिए पुकार रहे हैं।
श्री गणेश, मेरी रक्षा कीजिए।
मूषक जी पर कोई संकट छाया है, उन्हें ढूंढकर उनकी रक्षा करनी होगी मुझे। शीघ्र ऐसा उपाय ढूंढना होगा जिससे मैं मूषक जी को ढूंढने यहाँ से चला भी जाऊं और किसी को ज्ञात भी ना हो। हम्म, यही उचित होगा। ये सभी यहीं स्तंभित हो जाएंगे और मैं वो कर सकूंगा जो आवश्यक है।
अब मैंने इन्हें स्तंभित कर दिया है। हम्म, अब मैं मूषक जी को ढूंढने जा सकता हूँ। चिंता मत कीजिए मूषक जी, गणेश ने आपकी पुकार सुन ली है। मैं आ रहा हूँ आपकी रक्षा करने के लिए।
श्री गणेश, मेरी रक्षा कीजिए।
यहाँ तो मूषक जी का स्वर सभी दिशाओं में गूंज रहा है, इसलिए वो किस दिशा में है ये ज्ञात करना कठिन है, किंतु कोई तो उपाय होगा। उन्हें ढूंढने में सहायक कोई तो सूत्र छोड़ा होगा मूषक जी ने।
एक मूषक था स्वामी, उसी ने दो लड्डू चुरा लिए हैं।
हम्म, तो ये कारण था मुझसे पूर्व लड्डू लेने का। अपने मार्ग पर बूंदी बिछाकर अच्छी चतुराई दिखाई है मूषक जी ने।
दोनों ओर से प्राणों का संकट छाया है मुझ पर। प्रभु कहाँ हैं आप? रक्षा कीजिए प्रभु।
अब यहाँ से किस दिशा में जाकर ढूंढूं मूषक जी को? ज्वालामुखी? ताड़कासुर पुत्रों की इच्छानुसार मायासुर ने इस पुर का निर्माण किया था। अपनी इच्छानुसार कोई अपने पुर में ज्वालामुखी का निर्माण क्यों करवाएगा? हो ना हो, यही स्थान है जहां पर कोई रहस्य छुपा है।
प्रभु रक्षित कीजिए मुझे। प्रभु, प्रभु,
मूषक जी संकट में है, इन्हें मुझे रक्षित करना होगा।
प्रभु।
मूषक जी चिंता मत कीजिए, मैं रक्षित करूंगा आपको। मैं आ रहा हूँ मूषक जी। आह!
ये शाखा तो टूटने वाली है।
छोटे संकट से मुक्त हुए तो ये बड़ा संकट मुख खोले खड़ा है प्रभु।
चिंता मत कीजिए मूषक जी, मैं हूं ना आपके साथ। आ! आ, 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 आ।
अरे अब तो ये शिला भी इस लावे में धसी जा रही है
ये तरंगे कहाँ जा रही हैं?
प्रभु। अब क्या होगा प्रभु?
मूषक जी, ऊंची छलांग लगाइए।
धन्य है आप प्रभु, आपने अपने साहस से बड़ा रोमांचक बना दिया यह अनुभव।
मूषक जी, हमारे यहाँ आने का प्रयोजन रोमांच प्राप्त करना नहीं है। जो ज्ञात करने आए हैं उसके संकेत ढूंढिए।
हाँ प्रभु।
आइए मूषक जी, अब जिस कार्य के लिए यहाँ आए हैं उसे पूर्ण करें।
प्रभु।
ये अपूर्ण असुर मूर्तियां क्या और क्यों है ये? कौन कर रहा है इनका निर्माण?
अब ये अग्नि की लपटें ऊपर उठकर ऐसी दिव्य अग्नि नेत्र का आकार लेंगी जिनसे महाविनाशी ऊर्जा प्रवाहित होंगी, जैसी mahadev के नेत्र से निकलती है। उस ऊर्जा से जो असंख्य असुर सैनिक देवताओं, पंचभूतों और त्रिपुर के तत्वों के मिश्रण से बन रही है, जीवित होगी और असुर सैनिकों में परिवर्तित होगी, जिसका विनाश असंभव है। जब तक ये पुर रहेंगे तब तक असुर सैनिक संपूर्ण संसार में असुर राज्य स्थापित करेंगे।
शिव भक्ति की आड़ में इतना भयावह षड्यंत्र कौन रच रहा है? कौन है ये?
हर हर mahadev. मैं और त्रिपुरासुर मिलकर देवताओं का अंत कर देंगे और अनंत काल तक सर्वत्र असुरों का आधिपत्य स्थापित करेंगे। <laughs>
दैत्य गुरु शुक्राचार्य?
प्रतीत होता कोई छिपकर देख रहा है हमें।
तो विलंब किस बात का, हम अभी चलकर उसका अंत कर देते हैं।
स्वाहा।
किसी षड्यंत्र की रचना हो रही है यहाँ, इसका आभास था मुझे, किंतु गुरु शुक्राचार्य की देखरेख में इतना भयानक षड्यंत्र रचा जा रहा है। यदि ये सफल हुआ तो सृष्टि से धर्म की नींव ही हिला देगा। ये सब यहाँ होगा इस प्रकार, इसकी कल्पना भी नहीं कर सकता था मैं।
तब तो प्रभु हमें सोच विचार छोड़कर शीघ्र इसे रोकने के लिए कुछ करना होगा।
नहीं मूषक जी, जो भी करना है सोच विचार कर ही करना है। अभी त्रिपुरासुर अजय है, यदि ये यज्ञ सफल हुआ तो इन असुर मूर्तियों में जीवन का संचार हो जाएगा और एक ऐसी असुर सेना उत्पन्न होगी जिसे पराजित करना असंभव हो जाएगा।
अच्छा प्रभु, बस आप इन मूर्तियों को लेकर चिंतित हैं। कारण मिटने से परिणाम भी नष्ट हो जाएगा। मैं इन असुर मूर्तियों को ही नष्ट कर दूंगा तो असुर सेना का निर्माण स्वतः रुक जाएगा।
मूषक जी रुकिए, हमारे किसी भी कृत्य से इन्हें नहीं ज्ञात होना चाहिए कि हम यहाँ आए हैं।
वो देखो, वो बड़े मूषक के साथ कौन है?
चलो देखते हैं।
अब देखिए प्रभु मैं क्या करता हूँ।
मूषक जी तो कुछ और ही समझ रहे हैं, शीघ्र इन्हें रोकना होगा। मूषक जी गति धीमी करिए, कहीं आपके दौड़ने की ध्वनि से इन्हें हमारे यहाँ होने का भान ना हो जाए।
हाँ हाँ मैं समझ गया, आप तनिक भी चिंता मत करिए प्रभु। इन मूर्तियों को तो मैं देखते देखते ही नष्ट भ्रष्ट कर दूंगा, फिर मात्र कण शेष रह जाएंगे।
मूषक जी रुकिए।
अरे
देखा आपने प्रभु, कैसे एक ही बार में मैंने इतनी मूर्तियों को ध्वस्त कर दिया। अरे ये असुर मूर्तियां तो पुनः बन रही हैं।
इस उद्दंड मूषक को तो हम छोड़ेंगे नहीं।
इसका अर्थ है इन मूर्तियों को नष्ट करना असंभव है। तो अब हम क्या करें?
बहुत समय से ढूंढ रहे थे तुम्हें।
अब आयो पकड़ में, बोलो तुम्हारा साथी कहाँ है?
ये तो फंस गया मैं। अब तो प्रभु सहायता करेंगे तभी सुरक्षा होगी मेरी।
मूषक जी
आ, आ, आ। अरे तुम दोनों फिर आ गए। अच्छा आ ही गए हो तो मुझे युद्ध के लिए तैयार होने का अवसर तो दो।
युद्ध करेगा एक मूषक, वो भी हमसे।
हा?
अकेले नहीं है वो, मेरे साथ हैं मेरे वाहन मूषक जी।
प्रभु थोड़ा शीघ्र आकर मुझे इनसे बचा भी तो सकते थे ना आप।
हाँ अवश्य मूषक जी, किंतु फिर बिना सोचे विचारे कुछ करने का दंड आपको कैसे प्राप्त होता?
सोच विचार तो तुमने भी नहीं किया, अन्यथा यहां आने की भूल नहीं करते गजमुख बालक।
गजमुख अवश्य हो तुम, किंतु तुम्हें ज्ञात नहीं कि एक वास्तविक गज जैसा बल है हम दोनों में। अब हमारे हाथों मसले जाने के लिए तैयार हो जाओ तुम।
इनके साथ युद्ध हुआ तो ध्वनि उत्पन्न होगी और ध्वनि से अन्य असुर भी सचेत हो जाएंगे। गुरु शुक्राचार्य को ज्ञात हो गया तो वो यज्ञ और भी शीघ्र पूर्ण करने में जुट जाएंगे और पिताश्री के भक्तों के पूर्व में उनकी अनुमति के बिना मैं यज्ञ में विघ्न डालने के लिए कुछ भी नहीं कर सकूंगा। हम्म, इसलिए बुद्धि से कार्य लेकर इनसे छुटकारा पाना होगा मुझे।
क्या हुआ गजमुख बालक?
भय के कारण जड़ हो गए क्या? आओ युद्ध करो हमसे।
उचित कहते हैं आप। भय से मुक्ति का तो एकमात्र उपाय है आपसे युद्ध करना, किंतु उसका एक नियम होगा। युद्ध के समय किसी के भी मुख से एक भी स्वर नहीं निकलना चाहिए और यदि ऐसा हुआ तो उसे उसी क्षण पराजय स्वीकार करनी होगी।
किंतु हम तुम्हारा नियम क्यों स्वीकार करें?
मत कीजिए स्वीकार। वैसे मैं तो आपकी भलाई सोच रहा था, किंतु विचार कीजिए, यदि हमने ध्वनि उत्पन्न की तो गुरु शुक्राचार्य का ध्यान भंग हो जाएगा।
और यदि उनके तप में बाधा पड़ी तो आपको तो वो अवश्य दंड देंगे। क्यों, उचित कहा ना मैंने?
<laughs> उचित है, स्वीकार किया हमने।
मूषक जी, आप तो पीछे ही रहिए, ये युद्ध तो मुझे अकेले ही करना होगा।
गजमुख बालक, अब नहीं बचोगे।
नहीं बचोगे तुम। हमसे छल अभी बताता हूं।
बहुत अच्छे प्रभु। क्या हुआ असुरों, थक गए या पराजित हो गए तुम दोनों?
अब शीघ्र इस युद्ध का अंत करना चाहिए मुझे। हम्म, दहकता लावा है नीचे।
हम्म, प्रभु की योजना समझ गया मैं। अरे तुम दोनों तो बहुत बोल रहे थे, तुम में गजबल है। करो ना, है बल तो उसका प्रदर्शन भी करो, या मेरे समान मूषक ही बन गए हो तुम दोनों।
ये मूषक हमें मूषक बुला रहा है।
अब ये गजमुख बालक जीवित नहीं रहेगा।
अब तुम्हारा अंत निकट है गजमुख बालक।
प्रतीत होता है आप दोनों क्लांत हो गए हैं, इसलिए धीमे धीमे बढ़ रहे हैं। आइए और तीव्र बढ़िए, वार कीजिए मुझ पर।
धन्य है आपकी बुद्धि, इनका तो अंत हुआ। आइए अब इस असुर सेना को भी नष्ट करने का उपाय करते हैं।
पंचभूत और त्रिपुर तत्वों से बनी असुर सेना अब तैयार है। इसमें प्राण फूके जाने के लिए यज्ञ की अग्नि को और अधिक शक्ति देनी होगी और इसके लिए मुझे और अधिक सामग्री और घृत की आवश्यकता होगी। शीघ्र जाओ और लेकर आओ ये सामग्री।
अच्छा, तो ये योजना है आपकी। किंतु अब मैं भी देखता हूँ कि कैसे आपको समस्त हवन सामग्री मिलती है।
पंचभूत और त्रिपुर तत्वों से बनी असुर सेना अब तैयार है। इसमें प्राण फूके जाने के लिए यज्ञ की अग्नि को और शक्ति देनी होगी, किंतु इसके लिए मुझे और हवन सामग्री और घृत की आवश्यकता होगी। शीघ्र जाओ, लेकर आओ ये सामग्री।
हमने यदि यज्ञ में बाधा डाली तो गुरु शुक्राचार्य का ध्यान आकृष्ट होगा और वो उस विघ्न को दूर करने का कोई उपाय सोच लेंगे। किंतु हम उसके पूर्ण होने में विलंब तो अवश्य उत्पन्न करवा सकते हैं। ये हमें सेवकों के वहां पहुंचने से पूर्व ही उस स्थान पर पहुंचना होगा जहां हवन सामग्री और घृत का भंडार है। चलिए मूषक जी, जिस ओर वो सेवक जा रहे हैं भंडार गृह भी अवश्य उसी ओर होगा।
ओम नमो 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 स्वाहा। ओम नमो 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 स्वाहा।
हम्म, तो सुरंग में है हवन सामग्री। मुझे तत्काल कोई उपाय करना होगा ताकि असुर सैनिक वहां तक पहुंच ही ना सकें। हाँ, ये उपाय तो अच्छा है। हम्म, सुन जी,
अरे ये वायु प्रवाह कहां से उत्पन्न हुआ?
बहुत अच्छे प्रभु।
देखा मूषक जी, अब हमें जो करना है उसके लिए थोड़ा समय मिल गया।
हाँ प्रभु।
मूषक जी, शीघ्र चलिए भंडार के भीतर।
हम्म
प्रभु, यहाँ हवन सामग्री और घृत तो इतनी अधिक मात्रा में है।
हाँ, जितना बड़ा षड्यंत्र, तैयारी भी उतनी ही विशाल है। किंतु अब समय आ गया है विघ्नकर्ता के रूप में विघ्न डालने का। मूषक जी, वे असुर सेवक यहाँ पहुँचे उसके पूर्व इस सामग्री और घृत को समाप्त करना होगा हमें।
हाँ हाँ प्रभु,
मूषक जी, आप सामग्री नष्ट कीजिए, मैं घृत का उपाय करता हूँ।
हाँ हाँ प्रभु, आरंभ करते हैं।
हवन किए जो शुक्राचार्य आयोजित, जिससे हो देव नष्ट जग का हो अहित। विघ्न कर्ता की भूमिका गजानन निभाए, सामग्री यज्ञ की सब मूस संग खाए।
शीघ्रता करो, गुरुदेव प्रतीक्षा कर रहे हैं, शीघ्र चलो।
हाँ हाँ मूषक जी, सारी सामग्री नष्ट कर दीजिए।
असुरों के गुरु शुक्राचार्य को प्रतीक्षा कराना उचित नहीं है, आगे बढ़ो।
शीघ्रता कीजिए मूषक जी, असुर सेवक किसी भी क्षण यहाँ पहुंच जाएंगे।
ये क्या हो गया? सारी सामग्री और घृत कहां लुप्त हो गए? गुरु शुक्राचार्य को ज्ञात हुआ तो उनका क्रोध हमें भस्म कर देगा। किंतु किसने किया ये दुस्साहस? गया कहां?
ये तो अच्छा हुआ प्रभु कि यहाँ उन सेवकों ने भंडार में प्रवेश किया और वहां हम निकल गए। अब तो वो इसी विचार में होंगे कि सामग्री और घृत को किसने नष्ट किया।
<laughs> हाँ मूषक जी।
तो आइए मूषक जी, हम असुरों के इस अधर्म कार्य में थोड़ा और विघ्न उत्पन्न कर देते हैं।
हाँ हाँ प्रभु, क्यों नहीं।
अब ये कवच गुफा में समाहित होने वाले तत्वों की शक्तियों को रोकेगी। आगे बढ़िए मूषक जी।
प्रतीत होता है प्रथम पूज्य श्री गणेश अपने प्रयास में सफल हुए। हमारी ऊर्जा लौट रही है।
हाँ देवराज।
हम्म हम्म पंच तत्वों का प्रवाह क्षीण क्यों पड़ गया? प्रतीत होता है कि कोई मेरे कार्य में विघ्न डालने का प्रयत्न कर रहा है, अन्यथा अन्यथा मेरे कार्य की गति कम कैसे हो रही है? ओम ह्रीं भ्रम प्रीं त्रम स्वाहा। नहीं, हवन सामग्री समाप्त नहीं हो सकती। मैंने अपने सेवकों को सामग्री और घृत लाने के लिए भेजा था, इतना विलंब क्यों कर रहे हैं वो?
अभी तक सभी स्तंभित हैं। मैं पुनः अपने स्थान पर बैठ जाता हूँ और इनका स्तंभन तोड़ता हूँ। क्या हुआ, आप रुक क्यों गए? लड्डू खिलाइए ना।
जी mahadev पुत्र, मैं वही करने का प्रयत्न कर रहा था।
आ, बस पर्याप्त है।
क्या प्रभु, हम तो आपको लड्डू खिला ही ना सके। आपका तो एक ही लड्डू में उदर भर गया।
इसका कारण भी आप कुछ ही समय में जान जाएंगे, जब आपको ज्ञात होगा कि आज कितने घृत का पान किया है मैंने। रुकिए, आप दोनों अपने हृदय को छोटा मत कीजिए। जो लड्डू तारकाक्ष जी ने मुझे खिलाया वो आप सबकी इतने श्रद्धा और भक्ति से पूर्ण था कि उसी से मेरा उदर भर गया।
आप इन शेष लड्डुओं को त्रिपुर में प्रसाद के रूप में बंटवा दीजिएगा।
जैसी आपकी आज्ञा प्रभु।
अब आप मुझे अनुमति दीजिए।
इतनी शीघ्रता भी क्या है? आपकी सेवा का हमें थोड़ा और अवसर दीजिए।
वो अवसर शीघ्र प्राप्त होगा आपको, किंतु अभी तो मुझे जाकर पिताश्री को आपकी भक्ति और सेवा से अवगत कराना चाहिए।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपके माध्यम से हमारी प्रार्थना स्वयं mahadev तक पहुंच जाएगी। आइए, हमें अपने सानिध्य का सौभाग्य प्रदान करने के लिए शत शत नमन प्रभु। mahadev पुत्र का अचानक यहां पर आगमन और उतनी ही शीघ्रता से प्रस्थान, क्यों?
संभव है भ्राताओं, ये उन दुष्ट देवताओं का कोई छल हो।
भ्राताश्री, कहीं यहां आकर हमारा उद्देश्य तो ज्ञात नहीं कर लिया mahadev पुत्र ने।
तुम दोनों शीघ्र जाओ और जाकर देखो क्या आचार्य शुक्राचार्य का कार्य सुचारू रूप से चल रहा है या नहीं। अब हमारे वास्तविक प्रयोजन में और विलंब नहीं होना चाहिए। बहुत प्रतीक्षा की है इस दिवस की, अब और नहीं, अब और नहीं।
प्रणाम पिताश्री। प्रणाम माँ। पिताश्री, त्रिपुर में आपके भक्तों से मेरी भेंट हुई और
और मुझे विश्वास है कि तुमने वहां कुछ भी अनुचित नहीं पाया।
पिताश्री को केवल बोलकर नहीं, किसी अन्य प्रकार से समझाना होगा कि त्रिपुरासुर की वास्तविकता क्या है और वहाँ क्या चल रहा है। किंतु कैसे? हम्म, मिल गई युक्ति। अवश्य पिताश्री, आपका विश्वास उचित है। अनुचित का तो लेश मात्र भी नहीं था वहाँ। किंतु मैं आपको कुछ और भी दिखाना चाहता हूँ। पिताश्री, माँ, मेरे साथ आइए ना।
माँ देखिए ना।
कितना कोमल, कितना सुंदर स्वर है इस कोयल का।
हाँ माँ, किंतु अपने मधुर स्वर से सबका मन मोहने वाली इस कोयल के पंजे पर भी एक दृष्टि डालकर देखिए।
कभी कभी कोमलता के पीछे अपनी क्रूरता छिपाने वाले अपने ऊपर पवित्रता और धार्मिकता का ढोंग रचते हैं, मीठी वाणी बोलते हैं, किंतु उनके भीतर कुटिलता छिपी होती है। हमें कोयल के निकट लाने का तुम्हारा आशय मैं समझ गया पुत्र, कि इस कोयल के समान त्रिपुरासुर भी दोहरा चरित्र रखते हैं।
हाँ पिताश्री, त्रिपुरासुर आपकी भक्ति अवश्य करते हैं, किंतु उनकी भक्ति के पीछे ईश्वर के प्रति समर्पण का भाव नहीं, अपितु ईश्वर से निरंतर कुछ प्राप्ति की लालसा है। पिताश्री, वो दिवस रात्रि आपकी पूजा करते हैं, जिससे आप उनका वध ना करें। ब्रह्मदेव को तपस्या से प्रसन्न कर उन्होंने त्रिपुर वरदान में मांगा, जहां देवता भी अनुमति के बिना प्रवेश ना कर सकें, जिसका लाभ उठाकर वो वहां देवताओं, महाभूतों और त्रिपुर के अंशों से ऐसी अपराजय सेना उत्पन्न कर रहे हैं, जिसे तब तक नष्ट नहीं किया जा सकता जब तक त्रिपुर का विनाश ना हो।
गणेश उचित कह रहा है।
हाँ माँ, गुरु शुक्राचार्य की निगरानी में उन्होंने त्रिलोक पर असुरों का आधिपत्य स्थापित करने का कुचक्र रचा है। इससे पूर्व कि वो असुर सेना जीवित होकर सर्वत्र विनाश करे, आपको उन त्रिपुरासुर का वध करना ही होगा पिताश्री।
मुझे दिखाई दे रहा है त्रिपुर का नाश करने के लिए जो अनिवार्य स्थिति है वो अभी उत्पन्न हो रही है। स्वामी, यदि अभी आपने विलंब किया तो अगले सहस्त्र वर्षों तक त्रिपुर का नाश असंभव है।
सहस्त्र वर्षों तक असंभव हो जाएगा। वो क्यों माँ?
पुत्र, जब ब्रह्मदेव ने त्रिपुरासुरों को सहजता से वरदान दे दिया तो उन्होंने ब्रह्मदेव से कुछ और भी मांगा।
प्रभु, मेरे भ्राताओं की इच्छा अनुसार हमें त्रिपुर का वरदान देने की कृपा कर आपने हमें कृतार्थ किया, किंतु मैं अभी भी संतुष्ट नहीं हूं। मेरी एक इच्छा अभिशेष है, उसे भी पूर्ण करने की कृपा करें।
कहो वत्स कमलाक्ष, क्या चाहते हो तुम?
प्रभु, मेरे भ्राता की इच्छा अनुसार मात्र mahadev ही त्रिपुर का नाश कर सकते हैं, किंतु तब ही, तब सहस्त्र वर्षों में हमारे त्रिपुर के तीनों पुर एक सीधी रेखा में स्थिर हो, और जब शिवजी अपने एक ही बाण में हमारे तीनों पुरों पर प्रहार करें
जो बाण बाण ना हो,
और वो बाण उस धनुष से चले
जो धनुष धनुष ना हो,
और mahadev ऐसा उस रथ पर आरूढ़ होकर करे,
जो रथ रथ ही ना हो।
प्रभु, मात्र इसी अवस्था में त्रिपुर और हमारा विनाश संभव हो।
तथास्तु, तथास्तु, तथास्तु।
अर्थात यही उचित अवसर है उनके विनाश का, अन्यथा त्रिलोक पर उनका आधिपत्य स्थापित हो जाएगा और सर्वत्र अधर्म का अंधकार छा जाएगा।
जिनके मुख पर सदा मेरा ही नाम रहता है, अपने उन अनन्य भक्तों पर मैं अपने अस्त्र कैसे उठा पाऊंगा गणेश?
किंतु आपके वो भक्त तो संपूर्ण संसार का अहित करने की योजना बना रहे हैं पिताश्री। आपके प्रति उनकी भक्ति ढाल बनकर उनकी रक्षा कर रही है, किंतु उनकी भक्ति की ढाल इतनी भी बलवान नहीं है पिताश्री।
पुत्र, तुम्हें जो भी उपाय करना है शीघ्र करना होगा, क्योंकि त्रिपुर अब एक सीधी रेखा में शीघ्र आने वाले हैं और जितनी शीघ्र वो उस रेखा में आएंगे उतनी ही शीघ्र उस रेखा से बाहर भी चले जाएंगे। तुम्हारे पास कुछ ही पहर का समय है।
माँ, मुझे ज्ञात है समय कम है। धर्मपरायण जनों का विघ्न हरता हूँ तो अधर्मियों और पापियों का विघ्न करता भी तो हूँ। कोई अनिष्ट नहीं होने दूंगा मैं।
किंतु उसके लिए मुझे मामा जी की सहायता चाहिए होगी।
ये कैसा विघ्न है? अकस्मात ये अवरोध कैसे उत्पन्न हुआ? नहीं, मैं अपनी असुर सेना का निर्माण करके ही रहूंगा और इसके लिए मैं अपनी समस्त आसुरी शक्तियों का आवाहन कर इस कार्य को पूर्ण और सफल करूंगा।
ये क्या, हमारी हमारी ऊर्जा पुनः क्षीण हो रही, अर्थात संकट अभी टला नहीं।
हाँ इंद्रदेव।
स्वाहा। अपनी रक्त की आहुति देकर भी इस यज्ञ की अग्नि को बढ़ाने की आवश्यकता होती तो वो भी करता मैं, किंतु अपनी असुर सेना और इस यज्ञ पर आंच कदापि नहीं आने देता। त्रिपुर के एक रेखा में आने के पूर्व इस असुर सेना को जीवित करूंगा, फिर त्रिपुर का कोई विनाश नहीं कर सकेगा। <laughs> हर हर mahadev.
हमें शीघ्र त्रिपुरासुर को रोकना होगा, इससे पूर्व कि त्रिपुर सीधी रेखा में आकर सर्वत्र विनाश का कारण बने।
बाहरी आवरण को देख।
पुत्र, तुम्हें जो भी उपाय करना है शीघ्र करना हो, क्योंकि त्रिपुर अब एक सीधी रेखा में शीघ्र आने वाले हैं।
माँ, मुझे ज्ञात है, कोई अनिष्ट नहीं होने दूंगा मैं, किंतु उसके लिए मुझे मामा जी की सहायता चाहिए होगी।
मुझसे कैसी सहायता चाहते हो भांजे?
मामा जी, त्रिपुरासुर के भीतर छिपी कुटिलता को उजागर करने में मेरी सहायता कीजिए।
अपने भक्तों को दंडित करने में संकोच कर रहे हैं mahadev, इसलिए तुम मेरे पास सहायता के लिए आए हो भांजे।
प्रभु शिव शंकर को अपने भक्तों को दंड देने में उसी प्रकार संकोच होता है जैसे एक उद्दंड बालक को सुधारने के लिए उसके स्नेही पिता को होता है। उचित है, mahadev भोलेनाथ जो ठहरे।
मामा जी, किंतु आप तो भोले नहीं है ना? आप तो सहज ही उन दुष्ट त्रिपुरासुर का वास्तविक रूप उजागर करने में सक्षम है, इसलिए उनकी परीक्षा लीजिए। मेरी विनती है, उजागर कर दीजिए उनका गुप्त भेद। त्रिपुर को मिटाकर अधर्म का नाश करने का यही एकमात्र अवसर है मामा जी।
त्रिपुरासुर के मन का मैल सामने लाने के लिए मेरे तन का मैल ही पर्याप्त है।
नारायणाय सुरमण्डन मण्डनाय नारायणाय सकल स्थिति कारणाय नारायणाय भवभीति निवारणाय नारायणाय प्रभवाय नमो नमस्ते।
प्रणाम प्रभु। प्रणाम माता। आपके तन के मैल से उत्पन्न हुए इस अरिहन के लिए क्या आदेश है प्रभु?
गणेश के निर्देशानुसार मिथ्या भक्ति की परत के पीछे जो छुपे हैं उनके मन के मैल को सामने ले आइए।
जो आज्ञा प्रभु।
अरिहन जी, इसके लिए अधिक समय नहीं है हमारे पास, क्योंकि त्रिपुर समीप आकर एक सीधी रेखा में आ रहे हैं और जब तक वो उस रेखा में रहेंगे उसी अवधि में उनका विनाश किया जा सकता है।
अवश्य।
त्रिपुर के एक रेखा में आने के पूर्व इन असुर सैनिकों को जीवित करूंगा।
फिर त्रिपुर का कोई विनाश नहीं कर सकेगा।
यज्ञ की अग्नि तो मंद पड़ती जा रही है। इस अग्नि को और तीव्र करने की आवश्यकता है। मुझे और आहुति देनी होगी।
रुकिए गुरुवर, इसकी कोई आवश्यकता नहीं।
स्वाहा। ओम नमो नमः।
गुरुवर, अब ये यज्ञ कदापि नहीं थमेगा, शीघ्र ही चरम पर पहुंचेगा अपने। आप चिंता मत कीजिए गुरुवर, मैंने भंडार को पुनः यज्ञ सामग्री और घृत से भर दिया है,
अवश्य ही भंडार में स्थित यज्ञ सामग्री को नष्ट भ्रष्ट करने का कार्य mahadev पुत्र के उस मूषक ने किया होगा।
मैंने सुरक्षा के प्रबंध और कड़े कर दिए हैं। अब यज्ञ में और विघ्न नहीं आएगा।
विघ्न आ नहीं सकता, आ चुका है। गणेश बन रहा है विघ्नकर्ता। देवताओं पर असुरों का आधिपत्य स्थापित करने की हमारी गुप्त योजना ज्ञात है उसे। वो विघ्न उत्पन्न करने का प्रयास अवश्य करेगा, किंतु मैं अपने उद्देश्य में अडिग रहूंगा। इस संघर्ष में केवल और केवल असुरों की विजय होगी।
हम सावधान रहेंगे गुरुवर, परंतु आप व्यर्थ ही चिंता कर रहे हैं। जब तक mahadev की कृपा दृष्टि हम पर है, हमें कोई नष्ट नहीं कर सकता।
ये भक्ति का ढोंग हमें तब तक और ढोना होगा जब तक हमारे पूर्व सीधी रेखा से पार नहीं आ जाते।
और जिसके बाद सहस्त्र वर्षों तक हमारा कोई अहित नहीं कर सकेगा।
त्रिपुर के एक रेखा में आने में कुछ ही समय शेष है। ये अवसर बीतने से पूर्व पुत्र गजानन को कुछ करना होगा।
अरिहंत जी, आप मेरी योजना भली भांति समझ गए ना?
हाँ, माता parvati नंदन श्री गणेश, मैं न केवल आपकी योजना भली भांति समझ गया हूं, अपितु आपकी बुद्धिमत्ता और आपकी चतुराई का प्रशंसक भी बन गया हूं।
धन्यवाद। किंतु स्मरण रहे, ये कार्य हमें नियत समयावधि में ही पूर्ण करना है। मुझे विश्वास है हमारी ये योजना अवश्य सफल होगी।
अवश्य श्री गणेश। मैं नारायण का अंश अरिहन त्रिपुर में प्रवेश का इच्छुक हूं। त्रिपुर में प्रवेश का इच्छुक हूं।
नारायण का अंश यहां क्यों?
गुरुदेव शुक्राचार्य ने कहा था कि सावधान रहना, तो हम सावधान ही रहेंगे।
अरिहन से भयभीत होने की आपको आवश्यकता नहीं है। मैं तो यहां अपने नवीन मित्रों की सहायता हेतु आया हूं।
इसका भीतर आना।
वर्जित किया तो वंचित रह जाएंगे आप लोग उस दिव्य अमृत से। और यदि इस अरिहन को प्रवेश करने दिया तो समस्त त्रिपुरवासियों के सुख और समृद्धि का एकमात्र स्रोत वो दिव्य अमृत, वास्तविक अमृत प्राप्त कर लेंगे आप। किंतु यदि आप तीनों को मुझ पर शंका है और यदि आपको वो दिव्य अमृत नहीं चाहिए तो मैं चला।
कहीं छल तो नहीं है? नारायण के अंश होकर उनके शत्रुओं के लिए अमृत क्यों लाए हो तुम?
आपका कहना उचित है। अंश हूं उनका, मित्र नहीं, सेवक हूं उनका, किंतु शुभचिंतक नहीं। जिस प्रकार आप आप असुरों को कोई भी स्वीकार नहीं करता, ठीक उसी प्रकार इस अरिहन का भी तिरस्कार किया है स्वयं नारायण ने।
नारायण के मैल से उत्पत्ति हुई है मेरी, इसीलिए मुझे अपनी स्वयं की इस उत्पत्ति को वो आप असुरों के समान मैल ही मानते हैं, और इसलिए यह स्वाभाविक है कि मेरी और आपकी मित्रता हो जाए। और इसी उद्देश्य की पूर्ति हेतु मैं आपके समक्ष मित्रता करने के लिए आया हूं। यदि आपको स्वीकार हो तो कहें, भीतर चलूं?
अरिहंत जी तो अपने बुद्धि के बल पर त्रिपुर के भीतर प्रवेश करने में सफल हो गए। अब प्रतीक्षा है कि वो किस प्रकार उनका ढोंग सामने ला पाते हैं।
तुमने हमसे असत्य क्यों कहा कि तुम्हारे पास वास्तविक अमृत है?
प्रतीत होता है तुम्हें mahadev पुत्र गणेश ने भेजा है हमारी योजना भंग करने के लिए। और हाँ, त्रिपुर में प्रवेश पाने के लिए छला है तुमने हमें।
कान जी, भीतर क्या हो रहा है ज्ञात करने में मेरी सहायता कीजिए।
एक एक विषैली छाया का प्रकोप है आपके मन पर, इसीलिए तो आप दुखी हैं, अत्यधिक चिंताग्रस्त हैं, तनाव में हैं आप और इतने भयभीत हैं। किंतु आपके दुखों का नाश करने वाला, आपकी इस विषैली छाया को हटा देने वाला दिव्य अमृत है अरिहंत के पास।
मूर्ख समझा है हमें।
रुको भ्राता, तुम कौन से विष को हटाने की बात कर रहे हो? हम तुम्हें एक और अवसर देते हैं। तुम हमें यह बताओ कि त्रिपुर वासियों के लिए तुम ऐसा कौन सा वास्तविक सुख लाए हो?
अरिहंत जी प्रयास तो कर रहे हैं, किंतु त्रिपुर की सत्यता जानना इतना भी सरल नहीं है।
mahadev की भक्ति का ढोंग ये भी तो एक विष के समान ही है।
किंतु उसी विष से मुक्ति दिलाने वाला दिव्य अमृत लेकर आया है अरिहन। आपकी बुद्धि और आपके हृदय, इन दोनों में केवल और केवल एक ही प्रबल इच्छा व्याप्त है, और वो है भोग, विलास, आनंद उठाने वाली इच्छा। किंतु सत्य तो यह है, ये सब कुछ होने के पश्चात भी आप लोग भयभीत होने के कारण दरिद्रों की भांति अपना जीवन व्यतीत करने के लिए विवश हैं।
हमें भयभीत पुकारने का दुस्साहस कैसे किया तुमने?
अरिहन जी, आपको और भी युक्ति लगानी होगी।
शिव भक्ति का ढोंग करते करते कठिन धर्म का पालन, ऐसे घोर कष्ट उठा रहे हैं आप, और त्रिपुर जैसे संपन्न पुरों के अधिपति होते हुए भी काम, लोभ, मोह, मदिरा, इन सब से दूर क्यों हैं आप?
क्योंकि शिव भक्ति से हमें सुरक्षा प्राप्त होती।
त्रिपुरासुर, कैसी भ्रांति में जी रहे हैं आप? सर्वशक्तिशाली, सर्वज्ञाता, साक्षात भगवान mahadev को आप तीनों की ये ढोंगी भक्ति भली भांति ज्ञात है, किंतु फिर भी आप तीनों सुरक्षित हैं, और इसका कारण आपकी ढोंगी भक्ति नहीं है, अपितु आप तीनों की संगठित शक्ति है।
इस समय मुझे आभास हो रहा है कि शीघ्र अतिशीघ्र आप तीनों को और भी अधिक शक्ति प्राप्त होने वाली है।
हाँ, यहाँ पर एक अमर अपराजित सेना का निर्माण किया जा रहा है जो हमें समस्त संसार का आधिपत्य प्रदान करेगी।
तो फिर किस भय के कारण आप लोग mahadev की भक्ति का ढोंग कर अपना जीवन व्यर्थ गंवा रहे हैं? भूल जाइए अपनी इस ढोंगी भक्ति को, इनका समय अब गया। पहचानिए अपनी शक्तियों को। महाबलशाली त्रिपुरासुर हैं आप तीनों, और इसलिए अपना जीवन अपनी इच्छा अनुसार जीना प्रारंभ कीजिए।
ये नारायण अंश सत्य कह रहे हैं, हमें भला किसका भय?
चलिए मूषक जी।
जब सभी सुख सुविधाएं प्राप्त है हमें, फिर ऐसे दरिद्रों की भांति क्यों जी रहे हैं?
सत्य है, भक्ति में व्यर्थ कर रहे हैं अपना जीवन।
पिताश्री, अब शीघ्र सत्य आपके समक्ष आ जाएगा, जब त्रिपुरासुर द्वारा आपकी झूठी भक्ति समाप्त होगी और सत्य शीघ्र आपके नेत्रों के समक्ष प्रकट होकर आपको विश्वास दिला देगा।
प्रतीत होता है कि हमारी योजना सफल हुई। मेरी बातों से प्रभावित हो गए हैं ये तीनों असुर।
भ्राताओं, गुरुदेव शुक्राचार्य ने हमें सचेत किया था, इसलिए हमें इसकी भ्रमजाल में नहीं पड़ना चाहिए।
तुम्हें क्या लगा था कि तुम हमें हमारे भक्ति के मार्ग से इतनी सरलता से भटका सकोगे?
पुत्र, मेरे भक्त किसी भी स्थिति में भक्ति के मार्ग से नहीं डिगेंगे।
आपको विश्वास दिलाने के लिए मुझे कुछ और प्रयास करना होगा।
उचित है, उचित है, उचित है। अरिहन को ऐसा प्रतीत हो रहा है कि आप त्रिपुरासुर उस दिव्य अमृत के सुख का स्वाद नहीं लेना चाहते और ना ही आप तीनों को मेरी बातों पर विश्वास है, इसलिए उचित होगा कि मैं यहां से प्रस्थान कर जाऊं।
कोई अमृत नहीं है तुम्हारे पास, इसलिए अमृत के नाम पर हमें मूर्ख बनाने का प्रयास कर रहे हो।
देवी, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इन तीनों को आपकी आवश्यकता नहीं है और इसलिए हमें यहां से शीघ्र अतिशीघ्र प्रस्थान कर लेना चाहिए।